अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. कैसे हैं जी आप सब लोग? क्या चल रहा है आपकी लाइफ में, ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। तो आज है फ़र्स्ट इफ्तारी। सहरी की वीडियो आपने देख ली, अब मैं इफ्तारी की वीडियो कंप्लीट नहीं बताऊंगी। मुझे बहुत रिक्वेस्ट आ रही थी कि आप Biryani बनाएं, Biryani बनाएं, Biryani की रेसिपी शेयर करें। तो अभी मैं अपने उस Subscriber के लिए Biryani बना रही हूँ, तो मैंने सोचा चलिए आप लोगों के साथ भी शेयर हो जाएगी और हमारी भी Biryani बन जाएगी। आज इफ्तारी में क्या क्या है वो चीज़ें अक्सर मतलब आगे आती जाएंगी, वो Blogs बनते जाएंगे, लेकिन आज Biryani बना रही थी तो सोचा ये मौका है, वीडियो बना लेती हूँ और अपने उस Subscriber को भी खुश कर लेती हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो उससे पहले एक चीज़ दिखा दूँ, ये देखें आ, मेरे स्टूडेंट्स आए थे, रिज़ल्ट आ गया मैम, बड़े खुश हैं हम, तो thank you so much, अल्लाह का शुक्र है कि मैंने भी मेहनत की, उन्होंने भी की, तो वो भी कामयाब हो गए। तो ये प्यारा सा Gift वो देकर गए हैं, चॉकलेट है इसमें, फ्लावर्स लगाए हैं और एक केक है, तो ये बच्चों के लिए। तो वैसे हम इफ्तारी में इसको इसको इफ्तारी में दिखाऊंगी ताकि मुझे भी थोड़ा सा मिल जाए, है ना। तो चलिए चलते हैं, Biryani बनाते हैं।
Biryani को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे चिकन लिया है डेढ़ के जी और इसको हम करेंगे मैरिनेट। मैरिनेशन के लिए हमें चाहिए दही। तो दही पतला हो गाढ़ा हो नो मैटर, गाढ़ा हो तो अच्छी बात है। तो चलिए मसाले देख लेते हैं। यहाँ पे धनिया पाउडर, गरम मसाला, ज़ीरा पाउडर, नमक और यहाँ पे Biryani मसाला और मिर्ची पाउडर। ये मिक्स मिर्ची वाला जो आपके आपको पता है मेरे पास है। तो यहाँ पे इसको डाल देंगे और मिक्स कर लेंगे। मैरिनेशन, अगर मैरिनेशन का टाइम मैक्सिमम तीन घंटे है और मिनिमम डे आधे से डेढ़ एक घंटे तक का है। तो आप कोशिश करें कि इसको मैरिनेट कर लें पहले से ही, ये ना हो कि आपने एक साइड मैरिनेट किया और दूसरी तरफ आप इसको पका रहे हो, ऐसा आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। इसको मैरिनेशन में कम से कम आधे से एक घंटे तक रखिएगा ज़रूर, तभी आपकी Biryani अच्छी बनेगी। तो इसको मैं रख देती हूँ साइड पे रेस्ट के लिए, तब तक हम अपने चावल देख लेते हैं। और चावल बनाने के लिए हमें क्या चाहिए, मैंने यहाँ पे लिया है एक बहुत मतलब बहुत बड़ा भी नहीं, बड़ा सा पतीला, जिसमें मैं तीन गिलास चावल बनाऊंगी यही वाले। तो और आपको पता है रूल क्या है, रूल यही है, रेशो क्या है, double the quantity of rice. तो जितने राइस ले रहे हैं हम उसके हमने डबल जो है पानी डालना है, मतलब थ्री, जैसे मैंने तीन ग्लासेस लिए हैं तो थ्री इज़ टू सिक्स की रेशो रहेगी यहाँ पे। तो इतना हमें पानी डालना है, तो मैं यहाँ पे नाप कर पानी डाल रही हूँ। तो पानी में यहाँ पे हमें इक्वल, मतलब जितना मैंने बोला ना इतना पानी डालोगे तो ठीक बनेगी। तो आ जाइए चलते हैं मसाले की तरफ, जो हमारे पास खड़े मसाले हैं ये आपको दिख ही रहे हैं, मुझे लगता है बताने की ज़रूरत नहीं है। काली मिर्च है, हरी इलायची है, बड़ी इलायची है, दालचीनी है और तेज़पत्ता है। तो इसको डाल देंगे पानी में और पानी को रखेंगे थोड़ी देर के लिए बॉयल होने के लिए, और थोड़ा सा हम इसमें घी ऐड कर लेंगे। आप घी, बटर, ऑयल, मतलब रिफाइंड ऑयल यूज़ कर सकते हैं, सरसों का तेल ना डालिएगा। तो इसको हम ढक देंगे थोड़ी देर के लिए ताकि एक बॉयल आ जाए और सारा फ्लेवर जो है पानी में रिलीज़ हो जाए।
ये खड़े मसाले हम इसलिए डाल रहे हैं ताकि हमारे जो चावल हैं ना वो फ्लेवरफुल बने। तो सारा फ्लेवर हमारे चावलों में भी आ जाएगा ना। तो पानी में है तो पानी सोक करेंगे ना राइस। तो इसको हम थोड़ा सा चला लेंगे। तो धीमी आंच पे हमने मतलब जो अगर आप इंडक्शन पे बना रहे हो तो इंडक्शन को आप मीडियम फ्लेम पे रखें। अगर आप गैस स्टोव पे बना रहे हो तो उसको भी आप मीडियम में ही रखें। तो मीडियम में रखेंगे तो अच्छे से पक जाएंगे। ये देखिए ऑलमोस्ट हो ही गए हैं, बस अब एट्टी परसेंट तो हमारे चावल हो गए हैं। अब हल्का हल्का पानी है इसके अंदर, तो थोड़ा सा दम पे रखेंगे तो उसके बाद ये हमारे जो चावल हैं पक जाएंगे। तो यहाँ पे चावल हमारे पक गए हैं, तो इसको रखेंगे साइड पे और एक खुले से बर्तन में इनको निकाल के ना ठंडा करने की कोशिश करेंगे। थोड़ी देर के बाद इसको हम पलटते रहेंगे। ठीक है जी, आपको ये स्टेप ज़रूर फॉलो करना है। तो इसको हम ठंडा कर लेंगे। चावल तो वैसे एक दूसरे के साथ स्टिक नहीं होंगे, हो भी जाए तो कोई बात नहीं, थोड़ी देर के बाद हाथ से उनको थोड़ा सा मैश करो तो हो जाते हैं अलग से। तो यहाँ पे ले लेते हैं नॉन स्टिक कढ़ाई, हम अपना चिकन पकाएंगे। तो मैं आज हस्बैंड की फरमाइश पे बना रही हूँ इसको घी में, अदरवाइज़ मैं इसको रिफाइंड ऑयल में बनाती हूँ तो बहुत अच्छी बनती है। ये देखिए हस्बैंड थोड़े थोड़े आपको दिख रहे होंगे, साथ ही खड़े हैं, कह रहे हैं घी में बनाओ। तो मैंने यहाँ पे ले लिया है घी और उसमें डाल दिया है ज़ीरा। जितना हमें चाहिए हम उतना ही डालेंगे, आप एक चम्मच के करीब डाल लें, क्योंकि डेढ़ किलो के हिसाब से मैं बना रही हूँ तो आप क्वांटिटी को अपनी हिसाब से ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने जो क्या कहते हैं उसे प्याज डाल दिए हैं और प्याज हमारे जो हैं अच्छे से पकाने हैं। तो आप यहाँ पे कुछ लोग बोलेंगे कि यह फ्राइड अनियन नहीं डाले या फिर केसर नहीं डाला, तो यहाँ पे अच्छी Biryani भी इन चीज़ों के बिना भी बन जाती है, केसर वाला दूध के बिना भी बन जाती है और फ्राइड अनियन के बिना भी बन जाती है। बहुत सारी चीज़ें हम स्किप कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि Biryani नहीं बनेगी, मेरे तरीके से बहुत टेस्टी बनेगी। तो यहाँ पे मैंने चिकन जो मैरिनेटेड चिकन था वो भी डाल दिया और इसमें मैंने डाल दिए three cubes of ginger garlic paste. तो आप मैं मैरिनेशन में भी हम इस जिंजर गार्लिक पेस्ट को डाल सकते हैं। तो मैंने वहाँ नहीं डाला तो मैंने यहाँ पे डाल दिया, थोड़ी सी हरी मिर्ची डाल दी है, ये सिर्फ फ्लेवर के लिए डाली है। अगर हम इसको काट के डालेंगे तो तीखी हो जाएगी। तो इसको हम ढक के ना थोड़ी देर पका लेंगे। हमने कोई पानी नहीं ऐड करना है इसमें, हमने इसको भी लो फ्लेम पे पकाना है। इन चीज़ों को ध्यान में रखिए और ज़रूर आपकी Biryani बहुत अच्छी बनेगी। और नेक्स्ट टाइम आप यही बोलोगे कि मैं तो Biryani बनाने में मास्टर हूँ। पहले मैं भी यही सोचती थी Biryani पता नहीं कैसे बनाएंगे, कैसे बनेगी, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। मैंने खुद से ट्राई करना शुरू किया, फ़र्स्ट टाइम अच्छी नहीं बनी, सेकंड टाइम थोड़ी बेहतर, फिर थोड़ी बेहतर, बेहतर बेहतर होते होते इंशाअल्लाह अल्लाह मतलब माशाअल्लाह इंशाअल्लाह अल्लाह ने चाहा तो मैं बना सकती हूँ, अब अच्छे से Biryani बना सकती हूँ। तो खैर बातें हो गई।
तो अब मैंने उस सेम ही पतीला लिया है, उसमें मैंने थोड़ा सा घी डाल दिया ताकि नीचे ना लग जाए। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा चिकन डाल दिया है विद ग्रेवी। ग्रेवी इसकी अपना पानी रिलीज़ हुआ है। तो इसके बाद हम डालेंगे इसमें चावल। तो राइस जो है वो हाथ से डालिएगा, स्पून से डालना है तो स्पून से डालिएगा, क्योंकि ठंडे चावल हैं तो राइस हाथ से अच्छे से सेट हो रहे थे। तो यहाँ पे मैंने टमाटर डाल दिया, आप नींबू भी डाल सकते हैं, नींबू मेरे पास था नहीं तो धनिया डाल दिया है। फ्राइड अनियन डालना चाहते हैं तो डाल लो, अगर सिर दर्द <laughs> नहीं लगाना चाहते तो रहने दो, स्किप कर दो उसको, कोई ज़रूरत नहीं है डालने की। तो उसके बाद जो हमारा चिकन है वो जाएगा, थोड़ा सा चिकन इसमें डाल दूँगी। उसके बाद मैं फ़ाइनल लेयर पे पहुँच गई थी तो लास्ट में मैंने इसमें कलर्स डाल दिए हैं, जैसे green colour, red colour, orange colour, कोई सा भी फूड कलर, पिंक, येलो, ये पिंक या ब्लू वगैरह ना डालिएगा। उसके बाद धनिया डाल दिया है तो इसको करेंगे मिक्स। तो यहाँ पे बर्तन मुझे लग रहा है छोटा है तो अब हम इसको बड़े बर्तन में शिफ्ट करके ना मिक्स कर देंगे। तो ये देखिए Biryani इस तरह से बनी है और साथ में है धनिया पुदीना का रायता। I hope जिन्होंने मुझसे रिक्वेस्ट की थी उनकी ये रिक्वेस्ट जो है उनको अच्छे से समझ आ गई है। मेरी Biryani की रेसिपी आपको समझ आ गई है, मैं उम्मीद करती हूँ। और मिलते हैं एक नए ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए आप अपना बहुत सा ख्याल रखें और रोज़ों को एंजॉय करें और बहुत सी दुआएं करें और अल्लाह से माफ़ी मांगें। अल्लाह हाफिज़।